आज जो मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूं उसे सीख लिए तो आज के बाद से आपका phone कोई टच भी नहीं करेगा। यस गाइज, ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आज मैं आप सभी के लिए कुछ ऐसा ही ट्रिक लेकर आया हूं। तो यार इस बात पे एक लाइक तो बनता ही बनता है और चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में जो घंटी का आइकन है उसे ऑन कर दीजिएगा। तो सबसे पहले आपको एक ऐप इंस्टॉल करना होगा और वो एप्लीकेशन आपको कहाँ से इंस्टॉल करना होगा सब कुछ मैं आपको बताऊंगा, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए। तो सबसे पहले आप इस ऐप को अब ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप इसे ओके पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे अपना ईमेल आईडी को सेलेक्ट कर लीजिए। ईमेल आईडी को सेलेक्ट करने के बाद ओके पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे आप थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, सिक्योरिटी के ऑप्शन में आ जाइए और यहाँ पे आप इस एप्लीकेशन में एक पासवर्ड को सेट कर लीजिए। यस गाइज, यहाँ पे आप पासवर्ड वाले बॉक्स पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे सेट पासवर्ड पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे चार अंक का कोई भी पासवर्ड सेट कर लीजिए। यहाँ पे मैं वन टू थ्री फोर कर दिया। नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, वन टू थ्री फोर और यहाँ पे कंफर्म कर दीजिए। देख सकते हैं हमारा पासवर्ड सेट हो चुका है। अब यहाँ पे आपको वापस से इस बॉक्स को टिक कर देना है ताकि ये आपके phone में पासवर्ड सेट कर सके। तो यहाँ पे हो चुका है। अब आप बैक आ जाइए। बैक आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऑटो थेफ्ट अलार्म का। तो यहाँ पे आप इसे इनेबल कर दीजिए। ये इनेबल इसलिए करना है कि जब भी आप अपने phone को charging में लगाएं तो थेफ्ट अलार्म वाला आपका ऑटोमेटिक इनेबल हो जाए। तो यहाँ पे तीनों बॉक्स को चेक कर दीजिए। चेक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा फुल battery अलार्म का। तो जब आपका battery फुल हो जाएगा तो ये ऑटोमेटिक अपने आप खुद आपको बताएगा कि हाँ आपका phone full charge हो चुका है और अब आप इसे निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे एक्चुअली हंड्रेड परसेंट पर क्लिक करके और इसे डन कर दीजिए। तो जब आपका सच में हंड्रेड परसेंट आपका battery full charge हो जाएगा तो आपको ये अलार्म बजा देगा। और यहाँ पे आपका लो अलार्म भी है तो आप इसे पचास परसेंट या तीस परसेंट जितना मर्जी आप उसे सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप बैक करेंगे तो देख सकते हैं ये अलार्म बज रहा है क्योंकि हमारा battery पच्चीस परसेंट पे है और अलार्म बज रहा है। तो इसे आप स्टॉप कर दीजिए। स्टॉप करने के बाद अब यहाँ पे मैं आपको टेस्ट करके दिखा देता हूँ क्या ये एप्लीकेशन सच में काम कर रहा है। क्या अगर हमारा phone कोई चोरी करना चाहे तो ये सच में अलार्म बजाएगा, अगर हमारा phone कोई charging से निकालेगा तो सच में अलार्म बजाएगा कि नहीं बजाएगा। तो ये देखिए मैं अपने phone को charging पे लगा दिया। लगाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ही मैं इसे निकाला तो ये अलार्म बजना शुरू हो चुका है। आप इसे सुन लीजिए।
और जब तक आप इसमें पासवर्ड नहीं डालेंगे तब तक ये अलार्म बंद नहीं होगा। अगर कोई इसे charging से निकाले तो चाहे कि इसे पावर ऑफ कर दूं या फिर मैं वॉल्यूम कम कर दूं तो कुछ भी काम नहीं करेगा। जब तक आप इसमें पासवर्ड नहीं डालेंगे अपना जो सेट किए हैं तब तक ये अलार्म बंद नहीं होगा। तो अगर कोई चुराने की कोशिश भी करेगा या आपका phone charging से हटाने की कोशिश भी करेगा तो वहाँ से वो बिल्कुल फेल हो जाएगा और आप अपने phone को सिक्योर रख सकते हैं। तो यार इस बात पे एक लाइक तो बनता ही बनता है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ऐसे ही वीडियोज़ मैं आप सभी के लिए लाते रहता हूँ। और अगर आप इस ऐप को इंस्टॉल करना चाहते हैं, आप भी अपने phone में इस्तेमाल करना चाहते हैं ये वाला फीचर, तो नीचे एक ऐप का Download Link आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप उसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिएगा, नहीं तो आपके phone में काम नहीं करेगा तो फिर कहोगे कि नहीं काम कर रहा है। तो ऐप का Download Link नीचे है, जाइए डाउनलोड कीजिए और एंजॉय कीजिए।